हाई फ्रेड्स वेल्कम टो मैं चैनल किरन्स जायका आज मैं चीवडा के रेस्प्री शेयर करने वाली हूँ आप मेरे वीडियो को पुड़ा देखे और लाइक एंड सब्सक्राइब जरू कर मैंने दो कप पोहा लिया है रिफाइंड ओल करी पत्ता हरी मीट मखाना मुंग फली बिकेनरी भुजिया और नमक हल्दी ब्लेक पेपर और काला नमक पैन दर्म हो चुका है मैं इसमें पोहे को रखूंगी और रोस्ट करूंगी अब ही इसमें ओयल नहीं डालना है पहले इसे सुखा ही रोस्ट करना है कि अब है अब है अब है अब है यह मैंने बहुत ही पतला वाला पुखा लिया है आप कोई भी पोहार ले सकते हैं यह हो चुका है अब मैं इसे निकाल दूंगी पैन गर्म होने पर मैं वन टेबल स्पून ओल डालूंगी मैं मखाना को दूंगी मुंफली मेरा भूना हुआ है इसले मुझे मुंफली मेरा भूना हुआ है इसले मुझे मखाना हो चुका है अब मैं वन टेश्पून के करीब और डालूंगी इसमें हल्दी डालूंगी तू पिंच के आसपस इसे निक्स कतने के बाद हलका फोरी को डाल गए इसमेर नमक डालूंगी तू नमक डालूंगी बूना हो नूंक चली है इसमेर निकाल लूंगी बहुत इसमें वन टीस्पून के आसपास में तेल दालोने फरी मिर्च में तेल फरी मिर्च कजी पत्ता करूं ही कजी पत्ता अपने टेश्ट के मूँ सावा प्यों करें अब मैं इसे निकालोंगे अब मैं इसे निकालोंगे इसके उपर मैं बुझिया डालेंगे जालेंगे तक निकालोंगे वापस फिर मैं ब्लैक टेपर डालेंगे काला नमा हलका लापस मिक्स करेंगे इसके उपर हलका बुझिया रालेंगे इसे यह हमारा साम का नास्ता त्यार है इसे चाय के साथ खाईए या कभी भी खाईए जाब खाईए